रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 2000 के नोट को लेकर एक बड़ा फैसला लिया है। इस फैसले में कहा गया है कि 2000 के नोट के चलन को बंद कर दिया जाएगा, यानी कि 2000 के नोट जितने भी मार्केट में हैं उनको जो आरबीआई है वो वापस मंगा लेगी। इसके लिए 30 सितंबर तक का समय दिया गया है। लोग 30 सितंबर तक बैंकों में जाकर अपने नोट को बदलवा सकते हैं। अब इस फैसले का लोगों पर क्या असर पड़ेगा और क्या मायने हैं इस पूरे फैसले का, इसके बारे में विशेष रूप से बातचीत करने के लिए हमारे साथ पटना के सीए अभिषेक मिश्रा मौजूद है।
नमस्ते, थैंक यू.
क्या मायने है इस पूरे फैसले का अगर देखा जाए तो?
देखिए, ये जो इन्होंने जो फैसला लिया है आरबीआई ने, ये फैसला इनका क्लीन नोट पॉलिसी के तहत लिया गया है। जिस पॉलिसी में था कि जब ये डिमोनेटाइजेशन हुआ था उसके बाद नोट का एक शॉर्टेज था, तो उसको फुलफ़िल करने के लिए आरबीआई ने 2000 का नोट मार्केट में लाया उस समय में। लेकिन इन्होंने क्या किया कि 17-18 के बाद से इस नोट को छापना भी काफ़ी हद तक बंद ही कर दिया था और धीरे-धीरे ये नोट को वापस ले रहे थे। तो उसी पॉलिसी को इन्होंने अभी पूरा किया और एक कट ऑफ डेट दे दिया कि इस डेट के अंदर यानी कि 30 सितंबर के अंदर में इस नोट को हम मार्केट से बाहर कर लेंगे, यानी कि सर्कुलेशन से हम बाहर लेंगे। तो ये एक पॉलिसी के तहत था कि इस नोट को एक सर्टेन पीरियड के लिए फाइव टू सिक्स ईयर हमको रखना है और इसको फिर हम अपने वापस अपने पास ले लेंगे। इसके लिए इन्होंने आरबीआई ने अपना गाइडलाइंस दिया है, एक टाइमलाइन दिया है आम आदमी के लिए कि इस इस समय में आप इस नोट को हमारे बैंकों में या जो भी है उसको आप वापस मतलब ले सकते हैं।
पहली बार जब नोटबंदी हुआ और इस बार जो हुआ है, दोनों में क्या अंतर देखने को मिल रहा है?
देखिए, पहली बात तो है कि ये जो डिमोनेटाइजेशन या नोटबंदी था, जो नोट को उन्होंने उस समय में बैन किया था, और ये दोनों में बहुत काफ़ी डिफरेंट चीज़ें हैं। वो उन्होंने उस समय उस नोट को इलीगल किया था, यानी कि उन्होंने कहा था कि ये नोट अब चलेगा ही नहीं। अभी क्या है कि ये इन्होंने नोट को इलीगल नहीं किया है, ये एक पॉलिसी के तहत सर्कुलेशन में रहेगा नोट, यानी कि ये इनका एक पॉलिसी का है कि ये नोट हमारा लीगल है और हमको बस इसको वापस लेना है, इस नोट को हमको कैरी नहीं करना है। तो ये क्या है कि इसको आप डिमोनेटाइजेशन से या नोटबंदी से आप इसको कंपेयर नहीं करेंगे। ये एक पॉलिसी के रिगार्डिंग है और नोट अभी भी लीगल है, यानी कि सर्कुलेशन में है और आप, आप अभी भी इसको यूज़ कर सकते हैं, यानी कि आप इसको जो अभी नॉर्मल वे में, हाँ बैंक अभी आपको ये नोट नहीं देगा, आप बैंक में जाके जमा करा सकते हैं। और जमा कराने का भी आरबीआई ने एक गाइडलाइंस दिया है, एक रूल्स दिया है, जिसका डिटेल अभी भी आ, मतलब आएगा। अभी तो उन्होंने एक बेसिक सर्कुलर किया है, बाकी डिटेल जो है वो बैंक के ज़रिए हमारे पास भी आएगा, सब लोगों के पास में आएगा।
अगर मान लिया जाए कि मेरे पास से ग्यारह जो है दो हज़ार का नोट है, तो अब मुझे क्या करना होगा?
देखिए, इन्होंने जो अभी जो हमारे पास जो आरबीआई का जो सर्कुलर है उसके हिसाब से लग रहा है कि इन्होंने वन टाइम दस नोट यानी कि टेन नोट, यानी कि अगर रुपीज़ में इसको कन्वर्ट करें तो ट्वेंटी थाउजेंड पर मतलब एक पर डे कहिए या एक बार में आप उसको वापस कर सकते हैं नॉर्मल वे में, बैंक को आप दे सकते हैं विथ के वाई सी नॉर्म्स, जो भी बैंक का एक अपना नॉर्म्स होगा उसको फुलफिल करते हुए। बिल्कुल।
क्लीन नोट पॉलिसी के तहत इसको बंद किया गया है, ऐसा फैसला आया है। क्लीन नोट पॉलिसी क्या होता है?
देखिए, क्लीन नोट पॉलिसी एक गवर्नमेंट का पॉलिसी है जिसको अगर अगर आप लिटरली समझें तो जो हम नोट जो बैंक जो देती है, बाहर निकालती है, वो एक साफ़ सुथरा नोट होना चाहिए, क्लीन नोट होना चाहिए बेसिकली। तो वो उस पॉलिसी का एक हिस्सा है ये कि हमको इस तरीके का साफ़ सुथरा या नोट अपने हिसाब से मार्केट में सर्कुलेट करना या मार्केट में उस तरीके का नोट ही रहे।
इस फैसले का किन लोगों पर असर होने वाला है?
देखिए, बेसिकली तो क्या है कि 2000 का नोट जिनके पास है उनको वो नोट एक सम, सर्टेन समय के अंदर में वापस करना होगा, ठीक है। बाकी जो लोगों को के पास में अगर ज़्यादा नोट है या है तो उनको थोड़ा सा क्या है कि पीरियड वाइज या फिर जो भी सर्कुलर आएगा अभी उस हिसाब से नोट को एक टाइम लाइन के अंदर में बैंकों में जमा कराना होगा। यानी कि आप कोशिश करेंगे कि एज सुन एज, मतलब अब जब टाइम आ गया है तो कोई चीज़ का एक एंडिंग डेट है तो आप उससे पहले कोशिश करेंगे कि हम उस नोट को बैंकों में पहुँचा दें।
ये कहा जाए कि इससे आम आदमी को ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं
देखिए, आम आदमी के पास को क्या है कि 2000 का नोट तो बहुत ज़्यादा जो निचले वाले लोग हैं, तबके के लोग हैं या जो छोटे व्यापारी हैं या बहुत जो रेगुलर जो डे डेली बेसिस पे काम करते हैं उनके पास तो बहुत ज़्यादा 2000 का नोट होता नहीं है। तो मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा इशूज़ होना नहीं चाहिए। और अगर है भी तो गवर्नमेंट ने इतना आसानी से ये बनाया है कि आप जाके आराम से एक्सचेंज कर सकते हो, वो भी बीस हज़ार का अमाउंट है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक पीरियड भी तीन से चार महीने का पीरियड है तो कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। हाँ, जिनके पास में ज़्यादा अमाउंट में है ये क्या है तो उनको देखना होगा कि कैसे वो इस नोट को मतलब ये एज सुन एज उनको बैंक में वापस कर सकते हैं।
है। इस फैसले को अगर ब्लैक मनी से जोड़ कर देखा जाए तब क्या निष्कर्ष निकलता है?
देखिए, अगर ऐसे देखें तो ये जो है ये आरबीआई आरबीआई का ये पॉलिसी है कि हम 2000 नोट को मतलब वापस ले रहे हैं, सर्कुलेशन से बाहर ला रहा है, ठीक है। और अगर ऐसे देखें तो क्या है कि जो 2000 का नोट वगैरह होता है, काफ़ी लोगों ने मतलब होर्डिंग कर रखा है। नॉर्मल सर्कुलेशन में आप देखेंगे अठारह उन्नीस के बाद से धीरे धीरे ये कम होता रहा है। सब एटीएम से भी निकलना काफ़ी कम हो गया था, नॉर्मल बैंक्स वगैरह में भी नहीं निकल रहा था, तो कहीं ना कहीं नोट होर्डिंग था। आप देखेंगे नॉर्मल में भी कि कई सारा इनकम टैक्स का, ईडी वगैरह का अगर वो छापा वगैरह पड़ता था तो उसमें 2000 का नोट काफ़ी बरामद होता था। तो ये कहीं ना कहीं एक तरीके का था कि चलो कहीं ना कहीं ये होर्डिंग हो रहा हो रखा है 2000 का नोट। तो अब क्या है कि ये चीज़ों को उनको वापस अगर इन्होंने जो पॉलिसी लाया है ये नोट वापस फिर से बाहर मतलब बैंक के पास दोबारा जाएगा तो कहीं ना कहीं आप उस पैसे को तो बाहर तो निकालोगे एक सर्टेन पीरियड में, तो वो आपको उस चीज़ों को फ़ायदा इन द सेंस कि ये पड़ सकता है कि जो पैसा अगर गलत तरीके से कहीं रखा गया था वो पैसा अब बाहर आएगा, मार्केट में आएगा या कि बैंक में आएगा, तो बैंक में आएगा पैसा तो गवर्नमेंट को ये चीज़ें दिखेगी, मतलब एक ट्रांसपेरेंसी और बढ़ेगा कि देखिए ये पैसा इतना था पहले से रखा हुआ था, जो कि एक मतलब होर्डिंग मतलब क्या, पैसा कहीं भी एक रखा जाता है उसका कोई यूज़ नहीं होता एक तरीके से, तो वो चीज़ें अब गवर्नमेंट की नज़र में आएगी, तो वो एक गवर्नमेंट को फ़ायदा हो सकता है कि कुछ नोट अगर इस तरह का था या पैसा कहीं जमा था तो वो गवर्नमेंट के मतलब ये राडार में आ जाएगी, इनकम टैक्स के राडार में, ईडी के राडार में कोई अगर बहुत ज़्यादा नोट अगर कोई जमा करता है तो कहीं ना कहीं तो बताना तो होगा ना ये नोट कहाँ से आया, तो ये चीज़ें रहेगा।
तो कुल मिलाकर बात यही है कि आरबीआई ने जो फैसला लिया है, इस फैसले से फिलहाल जो है वो लेन देन में दो हज़ार रुपये का चलता रहेगा, दुकानदार भी लेंगे और बाकी लोग भी लेंगे, लेकिन 30 सितंबर तक एक समय निर्धारित कर दिया गया है कि आप 30 सितंबर तक जो आपके पास 2000 का नोट है वो बैंक में जाकर बदलवा सकते हैं और अपने खाते में जमा करवा सकते हैं। पटना से News18 के लिए सच्चिदानंद की रिपोर्ट।